On dividing this number by certain number the quotient is eighty nine and the remainder is thirty seven, find the divisor. ठीक है, तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कौन सी चीज़ किसको बोलते हैं, ताकि आप कंफ्यूजन में ना रहें। तो फोर टू ज़ा एट, वन रिमाइंडर, तो इसको बोलते हैं रिमाइंडर। ठीक है, इसमें तो कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। इसको बोलते हैं क्वोशंट, इसको बोलते हैं डिविडेंड और इसको बोलते हैं डिवाइज़र। तो याद कैसे करेंगे, ये तो याद हो ही जाना चाहिए। रिमाइंडर मतलब कि जो रिमेनिंग वैल्यू है, ठीक है, ये हो गया रिमाइंडर। क्वोशंट, क्वोशंट को आप ऐसे याद कर लो कि ये हमारा एक्चुअल में आंसर है, पर इसको हम क्वोशंट बोल रहे हैं, ठीक है, क्वेश्चन बोल रहे हैं इसको। एनालॉजी ये थोड़ा सा याद करने के लिए आप कर सकते हैं स्टेप्स याद। फिर ये क्या है, डिविडेंड। तो डिविडेंड में ये ई एन डी एंड आ रहा है, ठीक है, तो एंड आ रहा है मतलब इस नंबर को हम एंड कर रहे हैं, ख़त्म कर रहे हैं इस नंबर को डिवाइड कर करके, तो ये एंड यहाँ पे आ रहा है, इस टाइप से आप याद कर लो इसको। अगला है डिवाइज़र। डिवाइज़र मतलब कि जो इसको डिवाइड कर रहा है, ठीक है, डिवाइज़र पता ही चल रहा है इसके नाम से ही कि ये डिवाइड किसी को कर रहा है, ठीक है। तो इनका फॉर्मूला क्या होता है, ये आपस में कैसे रिलेशन में होते हैं कि dividend is equals to divisor multiplied with quotient and plus में रिमाइंडर, ठीक है। तो इसका क्या सेंस बना मैं आपको वो थोड़ा सा डाइजेस्ट करवाने की कोशिश करता हूँ। जैसे डिविडेंड है, ये नंबर है, ये नंबर कॉम्बिनेशन है जो भी रिमाइंडर बच गया उसका, ठीक है, प्लस जो कि डिवाइड कर रहा है वो number multiplied with quotient. For example जैसे मान लो अपन बात करते हैं एटीन की, एटीन जो है नाइन इंटू टू है, ठीक है, नाइन इंटू टू, एटीन को नाइन इंटू टू लिख सकता था मैं, नाइन इंटू टू लिख सकता था मैं, लेकिन कुछ रिमाइंडर अगर बच गया तो वो ऐड कर लेंगे अपन, इस टाइप से कुछ ही है। फॉर एग्जांपल ट्वेंटी थ्री, twenty three को डिवाइड करता हूँ मैं टू से, टू से डिवाइड हो रहा है फोर्टीन टाइम में, ठीक है, तो वन रिमाइंडर बच जाएगा। तो ये नंबर फोर्टीन से डिवाइड हो ही जाता, बस रिमाइंडर ही वन बच गया इसमें। ये इस टाइप से इक्वेशन पूरी बन रही है। बस ये एनोलॉजी थोड़ा सा आपको याद रखने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, डिविडेंड, वो है addition of this number and multiplication of this two numbers, ठीक है, इस टाइप से आप याद रख लो। तो डिविडेंड हमें कितना दे रखा है, fifteen nine sixty eight. Divisor कौन है, फोर है, सॉरी इसको भूल जाओ अभी, डिवाइज़र हमें पता लगाना है।
डिवाइज़र हमें पता लगाना है। क्वोशंट क्या है? एटी नाइन, रिमाइंडर क्या है? थर्टी सेवन। तो डिवाइज़र को मैं एक्स मान लेता हूँ, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन नाइन सिक्सटी एट, इधर माइनस में थर्टी सेवन, इधर हो जाएगा डिवाइज़र मल्टीप्लाइड विद एटी नाइन, तो ये हो जाएगा फिफ्टीन नाइन सिक्सटी एट में से थर्टी सेवन जाएगा तो one three nine five one, तो one five nine three one divided by eighty nine is equals to divisor, ठीक है, एटी नाइन डिवाइड में आ गया है। तो डिवाइड करते हैं, fifteen nine thirty one is divided by eighty nine, one time में क्या आएगा? ज़ीरो सेवन, ऊपर से आएगा थ्री, ठीक है। अब ये लगभग हंड्रेड मान लो, इसको सेवन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा सेवन टाइम में लगभग जाना चाहिए। तो इसका सेवन टाइम क्या होगा, नाइन सेवन जा सिक्सटी थ्री, नाइन सेवन एट जा fifty six and six sixty two, तो सेवन टाइम में सिक्स ट्वेंटी थ्री, ज़ीरो एट्टी, ऊपर से आएगा वन, ठीक है। अब ये वन है लास्ट में, इधर नाइन है, मतलब नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तब जाके बनाना चाहिए। तो नाइन नाइन जा एट्टी वन, नाइन एट जा सेवेंटी टू एंड एट्टी, ठीक है। तो नाइन टाइम में एट ज़ीरो वन, तो वन सेवेंटी नाइन क्या आ गया इसका आंसर आ गया, ठीक है। मिलता है अगले वीडियो में।